हम शहीद रोहिणी बरुआ को याद करते हैं, जिन्हें 18 जुलाई 1935 को मौत की सजा सुनाई गई। रोहिणी बरुआ ने चटगांव शस्त्रागार छापे में भाग लिया था। बरुआ ने ब्रिटिश पुलिस के एक अत्याचारी सब इंस्पेक्टर की हत्या कर दी थी।
इसके लिए उन्हें बंकिम चंद्र सेन के साथ नोआपारा गांव में गिरफ्तार कर लिया गया और मौत की सजा सुनाई गई। रोहिणी बरुआ को 18 दिसंबर 1935 को फांसी पर लटका दिया गया।
हम क्रांतिकारी स्वतंत्रता सेनानी नानी गोपाल भट्टाचार्जी को भी याद करते हैं। चटगांव जो अब बांग्लादेश में है, वहां के रहने वाले नानी गोपाल युगांतर पार्टी के सदस्य थे। उनकी क्रांतिकारी गतिविधियों के लिए उन्हें 18 जुलाई 1934 को गिरफ्तार कर लिया गया और चटगांव जेल में बंद कर दिया गया।
अपनी रिहाई के बाद उन्होंने 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन में सक्रिय भाग लिया। उन्हें फिर से गिरफ्तार किया गया और ढाका सेंट्रल जेल में डाल दिया गया, जहां नवंबर 1943 में उनकी मृत्यु हो गई।
हम स्वतंत्रता कार्यकर्ता ईसुर सिंह को भी याद करते हैं, जिन्होंने अठारह में स्वतंत्रता के पहले युद्ध में भाग लिया।
नवंबर अठारह में ईसुर सिंह को सश्रम 14 साल के कारावास की सजा सुनाई गई थी। 18 जुलाई अठारह को अंडमान द्वीप समूह में कारावास के दौरान उनकी मृत्यु हो गई।